स्री संकटा माता की जय संकटा माता सभी संकटों को नश्ठ करती हैं अठ संकटा माता बत कथा एक बुढिया थी उस बुढिया का एक जवान बेटा था उसका नाम था रामनाथ वो जीवका के लिए परदेश चला गया पुत्र के विदेश जाने के बाद उसकी बुढियी मा बहुत ही चिंतित और दुखी रहा करती थी उसकी पुत्र बधू से बहुत नित्य खरी कोटी बाते सुनाती थी इसलिए बुढिया प्रदिन अत्यंचित और उदास बाव से घर की बाहर सित एक कुए की जगत पर बैठ कर रोया करती थी बुढिया का ये क्रंग लगा तार चलता रहा एक दिन उस कुए में से दिये की मानाम केक इस्ति निकली और बुढिया से पूछा ओ बुढिया मा तुम इस तरह से बैठ कर रोती क्यों हो तुम्हे किस बात का दुख है तुम अपना दुख मुझसे कहो मैं तुमारे दुख को दूर करने का भरसक प्रयत्न करूंगी बुढिया ने उस इस्ति से ऐसे प्रस्न सुनकर भी उसका कि मां बार बार एक ही प्रस्न दुराए जाने के बाद वो बुढिया जिजलाव थी उस बुढिया ने दिये की मां से कहा तुम मुझसे बार बार ऐसा क्यों भूश रही हो क्या तुम सच मुझ मेरा दुख दूर करोगी तो वो बोली बुढिया की बात सुनकर के मैं आवस ही तुम्हारे दुख को दूर करने का प्रयास करूंगी बुढिया ने दिये की मां का ऐसा स्वासन पाकर कहा मेरा वेटा कमाने की विचार से परदेश चला गया है उसके अनपस्तिती के कारण मेरी बहु हमेशा खरी खोटी हमें सुनाती है और हमें दुख देती है ये बस के ही रोने का कारण है बुढिया की बास सुनकर दिये की माने उससे कहा यहां के बन में संक्रटा मानिवास करती है तुम अपना दुख उने सुनाकर कष्ट से चुटकारा पाने के लिए बिंदी करो वो बहुत ही क्रपालू दयालू है उन्हें दुखियों से बहुत अधिक सानु भूती है वेहनी संतान को संतान निर्धनों को धन निर्बल को बन भाग को भाग प्रतान करती है उनकी ग्रफा से सो भाग वती स्त्रियों का सो भाग अचल हो जाता है कुमारी कन्या को अपना वर मन पसंद मिल लाता है रोगी का रोग मुक्त हो जाता है इसकी अत्रिक् चड़ों में गिर पड़ी सास्टांग दंडवत करके बिलाप करने लगी संकटा माने दया भाव से बुढ़िया से पूछा बुढ़िया तुम किस कारल से रो रही हो बुढ़िया ने कहा मा आप तो सब कुछ जानने वाली है आप से क्या कुछ छिपा है आप मेरे दुख को द संकटा जी के ऐसा कहने पर बुढ़िया ने कहा मेरा लड़का परदेश चला गया है उसके घर में ना रहने से मेरी बहु मुझे बहुत दुख देती है उसकी बातें अब सहन नहीं होती है इसी कष्ट के कारण में विवश्टो कर रो रही हो बुढ़िया की इस दर्द भरी गाथा को सुनकर संकटा मा ने कहा तुम घर पर जाकर मेरे लिए मनोती मानो कि संकटा मा यदि मेरा लड़का जल्दी सा कुसल घर वापस आएगा तो मैं आपकी पूझा करूंगी और सुहागी मिस्त्रियों को आमाधित करके भोचन भी कराऊंगी संकटा मा था कि कतनामसार उस बुढिया ने घर आकर लड़ू बनाए परंत विचितर बाद यहां थी कि जब भी बुढिया साथ लड़ू बनाती तो साथ ही जगा वो आठ हो जाते वो समझ नहीं पा रही थी कि ऐसा क्या कारण है कहीं मेरी गलती से गिनने में तो भूल नहीं है या अपने आप आठ लड़ू हो रहे हैं क्या कारण है उसी समय ब्रधा इस्त्री के वेश्वे मा संकता प्रकट हुई और बुढिया से कहा बुढिया आज तुम्हारे घर कोई उत्सों है क्या बुढिया सुन उन्हें कहा हां मैने संकता जी के लिए स्वाग निस्त्रियों को भोजन कराने का न मंतरन दिया है बुरिया कहने लगी नहीं मैंने तो ऐसा नहीं किया है लेकिन तुम कौन हो संकटा माने कहा मैं बुरिया हो मुझे ही आमंतित कर लो ऐसा सुनकर बुरिया ने उस संकटा रूपधारी बुरिया को भोजन के लिए आमंतित किया इसके बाद बुरिया के घर पर अन्यमिठाई भूजन कराया इसके बाद संक्रता मा की क्रपा से उस रमानात के मन में अपनी माता पत्नी से मिलने की इच्छा बहुत ही जादा प्रबल हो गई सुहागिनों को भूजन कराते ही उस बुढ़िया का बेटा परदे से अपने घर आ गया लड़की के आने की सूचना बुढ़िया को दी गई लेकिन बुढ़िया अपने काम में लगी रही उसने कहा लड़की को बैठने दो मैं सुहागिनों को जिमा कर आती हूँ लड़के की बहु ने पती आगमन का समाचार पाया तो पती के स्वागत के लिए तुरंत वहां से प्रस्थान कर दिया लड़के ने अपनी बहु को देखकर मन में विचार किया कि मेरी पतनी को मेरे प्रती कितना प्रेम है जो खबर पाते ही मुझसे मिलने के लिए चलिए आए लेकिन मेरी माता का जरा भी प्रेम नहीं है खबर पाकर भी मुझसे मिलने नहीं आई जब पूजा का काम समाप्त हो गया सब सुहागी ने भोजन करके अपने अपने घर लोड़ गई तो बुढ़िया अपने बेटे से मिलने के लिए उसके पास आकर के पहुंची बुढ़िया, मा के आने पर लड़के ने पूझा भी तक कहा थी मा, मा ने कहा बेटा तुम्हारी कुसलता के लिए मैंने संकटा मासे मनवती मांगी थी, उसी को पूरा करने के लिए सुहाईनों क भोजन करा रही थी संक्टा माता की क्रपा से लड़के के मन में अपनी पत्नी से फ्रेम ही हट या उसने मां से कहा या तो अब घर पे मैं रहूंगा या यह पत्नी रहेगी बुढ़िया ने कहा बेटा तुम्हें तो बड़ी तपस्या कर खिंता से मैंने पाया है इसलिए तु गई रोने लगी उसी समय एक राजा उधर से जा रहा था उसी इस्त्री को रोते हुए देखकर राजा ने पूछा देवी क्यों रो रही उसने अपनी सारी बात राजा को बताई राजा ने कहा आज से तुम मेरी धर्म बहन हो इसलिए तुम रो मत और पेंड से नीचे उतर आ गई घर जाकर राजा ने अपनी राणी से सारा ब्रितांत के सुनाया और राणी को संबोधित करते हुए कहा देखो यह आज से मेरी धर्म बहन है इसको किसी प्रकार का कष्ट नहीं होना चाहिए राजा के यहां पहुँचकर फिर रमानात की इस्त्री ने संकटा माता के न अथर सरीखे लड़ू कैसे हजम होंगे ऐसी हुए ना पूर्वग बातें कहकर राणी ने लड़ू खाने से हिलकार कर दिया संकटा माता की क्रपासे सुहागिनों को भोजन करते ही उस इस्त्री का पती अपने घर से उसको लेने के लिए आ गया यहां आकर अपनी पत्नी को माता संक्ता की पूजा करते हुए देका संक्ता माता को हाद जोड़कर उसने अपनी पत्नी से कहा प्रियतमा मेरे अपराधों को छमा करो पत्नी ने कहा हेनात यह सक्तो प्रारग भाग्य से हुआ है इसमें किसी का कोई दोस नहीं आप तो मेरे ईश्वर है मेरे अपराधों कुछ हमा करो यूं कह करके उन दोनों ने मिलकर माहा की सविधी पूर्वक पूजा की पूजा की समाप्ती होने पर वे दोनों इस तरी पूस प्रशाद भापी कर अपने अपने घर जाने के लिए वहां से सब लोग कत्पर हुए जाते समय बहु ने रानी से कहा मुझको जब पढ़ा दो अपने धरुभाई के साथ तुम्हारे घर आई और यदि आपको कभी कश्ठोर दो तो बिना संकोच के हमारे घर आनायजा किंकर बहु अपने पती के साथ राजा के महल से विदा हो गई संकटा मा का निरादर करने के कारण रानी पर संकटा मा का प्रपोक वा बहु के जाने के बाद ही उसका सारा राज नश्ट भ्रष्ट हो गया ऐसी विपत्ती में पढ़कर रानी ने राजा से कहा नमालूम तुम्हारी धर वहन कैसी हिस्त्री है कि उसके यहां से जाते ही यह सब कुछ नश्ट भ्रस्ट हो गया रानी ने राजा से कहा वो जाते समय कह गई थी कि मेरे उपर कोई संकट पड़े तो मैं तुम्हारे यहां आई और कदाची तुम्हारे उपर कभी कोई विपती संकट आये तो तुम मेरे घर चली आना इसमें संकोच ना करना इसलिए हम लो कर दिया कि तुम्हारे आते ही हमारी सारी संपत्ती नश्ट हो गई हम लोग बहुत परिशान है रानी की ऐसी दर्द भरी बास सुनकर उसने कहा बहन मैं तो कुछ नहीं जानती मेरी करता धरता तो संकटा मा है उनकी अत्रिक्त कौन है इसलिए मेरी तो यही राय है कि तुम स चमा के लिए उसे प्राटना करो उनका ब्रत करो मान मनोती करो तुम्हारा सारा काम विगडा सुधर जाएगा संकट नश्ट हो जाएंगे उनके कथना उसा रानी ने शद्धा भक्ती से संकटा माता का ब्रत किया और सुहागिनों को भूजन कराया अंजान में वी भूल के संकटा मा से बारम बार रानी ने राजा ने छमा मांगी रानी के ऐसा करते ही संकटा मा प्रसंद हो गई रात में रानी को सपन में कहा कि तुम दोनों कल सुबा अपने घर को जाओ वहाँ जाकर के मेरी पूजा करना ब्रत करना सुहागिनों को भूजन कराना ऐसा करने से सुख भोगने लगे संक्टा मा की कथा जो भी सुनता है सुनाएगा और करेगा नित्यप्रति उनकी पूजा उनका नाम लेगा ब्रत करेगा उन्हें कभी कष्ट नहीं उठाना पड़ेगा और उनकी सारी मनों कामनाय पोड़ हो जाएंगी इसमें तनिधी संदे नहीं बुलो संक्टा माता कीजए